दोस्तों सब्सक्राइब करें और इस बैल आइकन को दबाएं और पाएं वीडियो सबसे पहले मैं भारत को भारती अता की माननिता के आधार पर फिर से खड़ा करना चाहता हूँ उस काम में लगा हूँ माताओं के लिए ये नियम है विशेश रूप से घर में खाना बनाते समय कोई भी बरतन ऐसा इस्तेमाल ना करें जो चारों तरफ से बंदू हाँ हमेशा खाना बनाने वाला बरतन खुला हूँ आधा खुला आधा बंद है तो भी चलेगा पूरा बंद ना हो क्यों बाहर की हवा खाने को बनाते समय अंदर प्रवेश करनी जरूरी है भागवट जी ने कहा कि भोजन को पकाते समय सूरी का प्रकाश या पवन का इसवर्ष दोनों में से कोई एक चीज आवच्षक है या तो भोजन बंते समय सूरी का प्रकाश गिरिंग नहीं तो पवन का इसवर्ष हो हवा उसमें आई अब ये तभी संबभ है जब बर्तन खुला हुआ हो मतलब सीधा सा ये है बागवट जी कह रहे है प्रेशर कुकर में खाना ना हो अब प्रेशर कुकर बागवट जी के जमाने में नहीं था लेकिन नियम उन्होंने तब ही लिख दिया उनको शायद यह अत्लाजा था कि ये आदमी किसी ना किसी दिन बना लेगा इसको अब ये बात मैंने मजाग में कही लेकिन ये बड़ी गंभीर बात है ये प्रेशर कुकर का चक्कर बड़ा खराब है आप जानते हैं प्रेशर कुकर एल्लीमिनियम का है एल्लीमिनियम दुनिया का सबसे खराब मेंटल है धातू है खाना बनाने के लिए और पकाने के लिए मैंने एक सर्वे किया था आज से दस साल पहरे कि गरीबों को सबसे ज़्यादा अस्थमा, दमा और टीवी क्यों होती है गरीबों को उस सर्वे का रिजल्ट आया कि सारे गरीब लोग अलिमीनियम के बरतन में खाना बनाते हैं और खाते हैं, यही उनके दमा और अस्थमा का कारण और टीवी करना अब हमने घर में अगर लाया है प्रशर कुकर तो ये भी तो दमा और अस्थमा की बीमारी ही है आप इसे ना इस्तेमाल करें तो उसकी जगे क्या करें, बहोने में बनाएं दाल, कड़ाई में बनाएं, बहोने में में बनाएं मैं सबको ये सुझाओ देता हूँ प्रशर कुकर हटा के मिंटी की हांडी ले आए बहुत सस्ती आती है, 20-25 रुपए की आती है और हांडी में दाल पकाएं, हांडी में ही चावन पकाएं हांडी में खिछडी बनाएं हमारे देश में गाउं में अभी ऐसे ही चलता है हांडी में घोजन बनता है हांडी में दूद बनाया जाता है और दूद हाडी कि में जब पकता है न तो एकदम लाल सुर्ख हो जाता है वो दूद का स्वाद ही अलग होता है हाडी में हाँ हाँ बताता हूँ भी गैस पर कैसे चलेगी हाडी हाडी में दही भी जबाया जाता बहुत अच्छा स्वाद आप कभी कलकत्ता जाएं, तो वहां मीठा दही जरूर खाएं, कलकत्ता वाले उसको मिष्ठी दही बोलते हैं, वो सब हाडी में ही पहता है, हाडी में गरम करेंगे, हाडी में ही जवाएंगे, तभी उसमें टेस्ट आता नहीं, तो टेस्टी नहीं आता है, बड़े-बड़े और अब तो 5 Star Hotelों में हांडी की दाल भी मिलती है, 200 रुपई की एक कटोरी, आप यहां जाईए ना, हयात, जो यहां का अदिली का बड़ा Regency में चले जाईए, हयात में चले जाईए, Imperial में चले जाईए, अशोकाइं में चले जाईए, इस सब जगे हांडी की दाल है, लेकिन कटोरी 240, 250, 270 यह कीमत है, 250 में तो कम से कम 10 हांडी आती है, लोग जाते हैं वहां खाने के लिए हांडी की दाल, लेकिन घर में हांडी लाके क्यों नहीं पकाते हैं, तो आप कहेंगे, गैस पे नहीं चलेगी, बहुत अच्छे से चलेगी, हांडी को गैस पे चलाने का सबसे सरन उपाये है, गैस को धीमा रखो, कभी भी तेज गैस किया, तो हांडी चटक जाए, हलकी आच रखो, तो हांडी कभी ने ढूट दे, और मान लोग ढूट भी गई, तो दूसरी ले लेना, कौन सी ऐसी आपत है, हिंदुस्तान में डेड़ करोड कुमार हैं, जो यह बनात हैं, वो भूखमरी के शिकार हैं, क्योंकि आप खरीदते ही नहीं उनकी हांडी, आपने तो कुकर लाला के कुभारों को मेकार कर दे, रेफ्रीजरेटर ले आए, तो घड़े बिखने बंद हो गए, जब से कुकर आ गया, उनकी हांडिया बिखनी बंद हो गई, प्लास्टि क्योंकि अब उनका काम धंदा तो तूट रहा है, तो आप उनकी थोड़ी तो चिंता करो, कुछ खरीदो उनका, तो उनकी जिंदगी चले, उनका रोजगार बढ़े, तो सबसे आसान है कि हांडी खरीदना शुरू कर दो, दाल चावल उसमें बनाओ, और वही खाओ, इसका सबसे बड़ा फाइदा जो मैं कहना चाहता हूं वो ये, कि आप जाते हांडी मिट्टी की है, और मिट्टी में सबसे ज़्यादा कैल्शियम है, मिट्टी में सबसे ज़्यादा फॉस्फोरस है, कैल्शियम और फॉस्फोरस हमारे शरीर का सबसे महत्वूर केमिकल है, बिना केलशियम के शरीर नहीं हो सकता बिना फॉस्फुरस के शरीर नहीं हो सकता यह केलशियम और फॉस्फुरस सबसे ज़्यादा मिट्टी में है फिर उसके बाद आईरेन चाहिए हमको आईरेन भी सबसे ज़्यादा मिट्टी में है फिर मैगनीशियम चाहिए तो आधारे पर चाहिए यह शरीर तब बनता वह सम मिट्टी में तो मिट्टी के हाड़ी की डाल खाओगे तो सारी केमिकल शरीर को मिलेंगे फोकट में वुफत में और यही केमिकल अगर कम पढ़ जाए न तो डॉक्तर लिखके देता इकेंट्यूं उसकी गोली खाओ तो खा खाते हो सेकोडों रुपए खर्च करते हो और फिर भी गारिंटी कुछ नहीं है कि उससे कुछ फाइदा भी हो जाएगा उससे अच्छा ये है कि मुफत की मिट्टी की हांडी में सब केल्शियम फॉस्पूरस हैं वही खरीद लो डॉक्टर की केल्शियम की गोलियां खाने से अच्छा केल्शियम जिसमें है मिट्टी में उसमें डाल बना के खालो विग्यान तो यही कहता है तो आप अगर करें तो आज से अपने घर में बदलाव कर लें मिट्टी की हांडी खरीद लें फिर आप कहेंगे खाना बहुत देर में बनेगा मैंने बना के देखा मिट्ट की हांडी में दाल 28 मिनट में बनती है और प्रेशर गुगर में 10 मिनट में बनती है 18 मिनट का यंतरे ज्यादा लें और शरीर का स्वास्त अच्छा रहे तो 18 मिनट कौन बड़ी बात है मैं अभी थोड़े दिन पहले मद्रास गया था चिन नहीं वहां भारत का एक बहुत बड़ा समू है जैसे आपने नाम चुना हीरो हॉंडा ऐसे दक्षन भारत का गुरूप है टीवीएस सुंतरम टीवीएस मोटर साइकल उनके मालिक के घर गया था खाना खाना तो उनकी ध हांडी में दाल चावल खाते हैं तो उनकी पत्नी ने पता क्या उत्तर लिया वो तो भगवान क्रश्न भी खाते हैं मैं पूछा हो कैसे आपको वालू है जगनात्पुरी के मंदिर में क्रश्न भगवात को प्रसाथ मिट्टी की हांडी में ही चढ़ाएगा तो सुन्दरम गुर्प की जो मालकिन है वो मुझे कह रही है कि जो क्रश्न भगवान मिट्टी की हांडी में खा सकते हैं तो हम तो उनके भगत हैं ना हमको क्यों नहीं खाना चाहिए तो मैंने का आप तो 40,000 करोड का बिजनेस चलाती है आपके पस टाइम इतना कहा है कि जितनी देर खाना बनाएं तो उनका जो उत्तर था हूँ पर जब उन्होंने कहा कि ये 40,000 करोड या 4,000,000 करोड किसी भी काम के नहीं है जिस दिन शरीर बेकार हो जाएगा इतना इंटलिजेंट उत्तर आपको सुनने को कम लिए उन्होंने का ये 40,000 करोड या 4,000,000 करोड किसी काम का नहीं जब शरीर काम ना करे तो ये पैसा है किसके लिए हम शरीर स्वस्थ रखें इसके लिए तो सारा हम सरंजाम जुटा रहे हैं और स्वस्थ रहने का सबसे आ परोड़ पतिओं के घर में अगर ये हो सकता है तो आपके घर में वी हो सकता है करिए दिली के बहुत सारे कुमार आपका इंतजार कर रहा हैं कब आप उनको order करें और कब वो अपनी हांडियां बेचने के लिए आपकी मदद ले और अगर आपने सच में इनका उध्दार कर दिया तो इनकी जो दुआएं मिलेंगी आपको वो आपके जिन्दगी के हर काम को पूरा करें तो दोस्तों सबसे पहले तो चैनल सब्सक्राइब करें फिर लाइब कमेंट और शेयर करें और हां हमारा एंड्रोइड एप डाउनलोड करना ना भूलें